आप शायद ध्यान के कई सकारात्मक परिणामों से परिचित हैं। वास्तव में, आप शायद किसी ऐसे व्यक्ति के सामने इसके गुणों की प्रशंसा करते हैं जिसके बारे में आपको लगता है कि इससे लाभ हो सकता है, जो कि किसी के लिए भी सही है। लेकिन क्या आपने कभी किसी मित्र, परिवार के सदस्य को ध्यान की सिफारिश की हो और आपको विरोध का सामना करना पड़ा हो? आखिर क्यों कतराते हैं लोग अक्सर ध्यान करने से? इस वीडियो में हम जानेंगे। तो इतनी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर करें और ऐसी ही रोचक वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पिछले कुछ वर्षों में ध्यान पर आधारित सामग्री ने लोकप्रिय मीडिया में बाढ़ ला दी है, जिससे हजारों शायद लाखों लोग भी इसे अपना रहे हैं। फिर भी ऐसे कई लोग हैं जो या तो इसे आजमाते नहीं हैं या एक संक्षिप्त कोशिश के बाद इसे जारी नहीं रखते हैं। आइए जानें बहाना नंबर वन, ये सिर्फ नए जमाने की सनक है। ध्यान सिर्फ एक सनक नहीं है जो दुनिया भर के लोग सदियों से करते आ रहे हैं। लोग शांति, खुशी, परिवर्तन या अपने जीवन पर अधिक नियंत्रण पाने की तलाश में ध्यान का अभ्यास कर रहे हैं। ध्यान का उद्देश्य हमारे सबसे कीमती उपकरण मन पर नियंत्रण हासिल करना है। हमारी मन की स्थिति हमारी सफलता और हमारी खुशी को निर्धारित करने में सबसे महत्वपूर्ण कारक है। एक व्यक्ति के पास सब कुछ हो सकता है और फिर भी वो दुखी, चिंतित, अपर्याप्त या कई नकारात्मक आंतरिक स्थितियों में से किसी एक को महसूस कर सकता है। इसके विपरीत एक व्यक्ति के पास बहुत कम हो सकता है और फिर भी वो अपने मन में शांति और संतुष्टि महसूस कर सकता है। एथलेटिक प्रदर्शन, व्यवसाय और रिश्तों में हम इसे बार बार देखते हैं। यदि हमारी मानसिकता इसकी अनुमति नहीं देती है तो कोई भी कौशल या संसाधन हमें सफलता और खुशी नहीं दिलाएगा। ध्यान हमारे ध्यान पर काम करके हमें अपने दिमाग पर काबू पाने में मदद करता है। आप ध्यान को चेतना की एक प्रकार की फ्लैशलाइट के रूप में सोच सकते हैं। हम जिस भी चीज़ पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे यूएस पर ध्यान दिया जाएगा। जिस भी चीज़ से हम अपना ध्यान हटाते हैं वो अंधकार में रह जाती है और ख़त्म होने लगती है। जानबूझकर अपना ध्यान निर्देशित करने और उसे वही बनाए रखने की अपनी क्षमता में महारत हासिल करके और किसी भी ऐसी चीज़ से अपना ध्यान हटाकर जो नकारात्मक है या हमारे लिए उपयोगी नहीं है, हम अपनी वास्तविकता और लक्ष्यों के बारे में स्पष्टता हासिल करना शुरू कर सकते हैं। ध्यान का उद्देश्य हमारे ध्यान को प्रशिक्षित करना है। अभ्यास के उपोत्पाद के रूप में हमें कई स्वास्थ्य लाभ, तनाव मुक्ति और शांति और संतुष्टि की भावना भी मिलती है। दूसरा बहाना ध्यान न करने का है। ध्यान विश्राम, झपकी या आत्मसम्मोहन का एक आकर्षक नाम है। विश्राम ध्यान के मूल प्रभावों में से एक है, हालांकि विरोधाभासी रूप से ये भी इसकी स्थितियों में से एक है। ये शरीर में तनाव को भी कम करता है और सांस को शांत करता है। ध्यान हमें चेतना की गहरी अवस्थाओं में मार्गदर्शन करने के लिए ध्यान और आत्मनिरीक्षण के नियमन के साथ विश्राम का उपयोग करता है। कुछ लोग कई निर्देशित बॉडी स्कैन ध्यान को सामान्य रूप से ध्यान के साथ जोड़ते हैं।
हालाँकि बॉडी स्कैन वास्तव में माइंडफुलनेस meditation को शामिल करता है, पूर्ण ध्यान थोड़ा गहरा होता है और सबसे पहले तनाव को रोकने में मदद करता है। दूसरे शब्दों में, विश्राम एक क्षुद्वर्धक है, ध्यान मुख्य पाठ्यक्रम है। ध्यान सम्मोहन नहीं है। आत्मसम्मोहन आमतौर पर मौखिक आत्म सुझाव से प्रेरित होता है, जहां हम खुद को कुछ चीज़ों को सोचने, देखने और महसूस करने के लिए निर्देशित करते हैं। ये कल्पना और मन की रचनात्मक शक्ति का उपयोग करता है। मन की एक विशेष स्थिति बनाने के लिए हम पुष्टिकरण, कल्पना और दृश्यावलोकन का उपयोग करते हैं। ये हमारी कंडीशनिंग को चुनौती नहीं देता बल्कि हमारी कंडीशनिंग के भीतर से काम करता है और इसका उद्देश्य हमारी मानसिक स्थिति को बदलना है। कई निर्देशित ध्यान को अधिक उचित रूप से आत्मसम्मोहन या विश्राम कहा जा सकता है। ध्यान में हम आमतौर पर कल्पना का उपयोग नहीं करते हैं या भावनाओं को जागृत नहीं करते हैं। हम आमतौर पर अपना ध्यान या तो किसी विशेष वस्तु पर वर्तमान क्षण की वास्तविकता का अवलोकन करने पर केंद्रित करते हैं, बिना इसमें कुछ जोड़ने या बदलने का प्रयास किए। इसका उद्देश्य मन को शांत करना और उसे वास्तविकता को समझने की अनुमति देना है कि वो क्या है। ये हमें अंतर्दृष्टि, ज्ञानोदय और मन में आरामदायक शांति प्रदान करता है। तीसरा बहाना जो लोगों का मन में आता है कि ध्यान बहुत कठिन है, मैं अपने मन को शांत नहीं कर सकता। जीवन में कई अन्य प्रयासों के विपरीत, हमारे ध्यान प्रयासों की सफलता पूरी तरह से हमारे दृष्टिकोण पर निर्भर करती है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारे पास कितना कौशल है या हमने ध्यान का कितना अभ्यास किया है। यदि हम दृढ़ अपेक्षाओं या कठोर लक्ष्यों और समय सीमाओं के प्रति लगाव के बिना इसमें जाते हैं तो ध्यान सफल हो सकता है। ध्यान कोई चीज़ नहीं है, यह एक प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया से कई लाभ मिलते हैं, लेकिन इसका अपना लाभ भी वे। प्रक्रिया का आनंद लेना सीखना महत्वपूर्ण है। आत्म आलोचना, तुलना और अपेक्षाओं के उत्पन्न होते ही उन्हें छोड़ देने का अभ्यास करें। एक बार जब आपको पता चल जाए कि ध्यान एकत्र करना कोई उपलब्धि नहीं है, तो आप इस प्रक्रिया का अधिक आनंद ले सकते हैं। लोग अक्सर महसूस करते हैं कि ध्यान करना कठिन है जब उनका मानना है कि उन्हें अपने विचारों से लड़ना चाहिए या सक्रिय रूप से दिमाग को खाली करने की कोशिश करनी चाहिए। माइंडफुल meditation का तात्पर्य विचारों को तब नोटिस करना है जब वे सिर में प्रवेश करते हैं और जब वे गुजरते हैं तो फिर ध्यान देना, बिना उनमें बहुत अधिक संलग्न या आकर्षित हुए। ध्यान के बारे में कोई लड़ाई, दमन या जबरदस्ती नहीं है। विचारों से लड़ना उन्हें मजबूत करेगा और हमें उत्तेजित स्थिति में लाएगा। धीरे धीरे पुनः ध्यान केंद्रित करने से मन धीरे धीरे शांत हो सकता है। जब कोई आपसे कहता है कि वे ध्यान नहीं करते क्योंकि यह बहुत कठिन है, तो उन्हें मानसिक व्यायाम दे। कल्पना कीजिए कि आप कुछ काम निपटाने की कोशिश कर रहे हैं और अचानक बगल में कुछ संगीत बजने लगता है।
आप इसे स्पष्ट रूप से सुन सकते हैं, लेकिन आप इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते, इसलिए आप इसे सुनना बंद करने का प्रयास करते हैं। जितना अधिक आप इसे सुनने से रोकने की कोशिश करते हैं, यह उतना ही तेज और अधिक अप्रिय लगता है। हालाँकि यदि आप अपना ध्यान किसी और चीज़ पर केंद्रित करने का प्रयास करते हैं तो अंततः आप पाएँगे कि आप संगीत के बारे में सब कुछ भूल गए हैं। मन को खाली करने के बारे में न सोचें, बस ध्यान निर्देशों का पालन करें और बाकी सब रहने दें। कुछ लोगों का मानना है कि ध्यान करने के लिए उन्हें शांत दिमाग से शुरुआत करनी होगी। वे कहेंगे, मेरा मन बहुत बेचैन है, ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे मैं ध्यान कर सकूँ, क्या वो तर्क कोई घंटी बजाता है? फिर भी यह कहने जैसा है कि जिम जाने के लिए फिट रहना एक आवश्यकता है। ध्यान के लिए शांत दिमाग होना जरूरी नहीं है। वास्तव में अशांत मन होना ध्यान करने का और भी बड़ा कारण है। जब आप कुछ देर ध्यान करेंगे तो आपको एहसास होगा कि किसी का भी मन स्वाभाविक रूप से शांत नहीं होता। बहाना नंबर फोर, इससे वास्तविक लाभ प्राप्त करने में वर्षों लग जाते हैं। केवल आठ सप्ताह के दैनिक अभ्यास के बाद ध्यान के परिणामस्वरूप महत्वपूर्ण शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य लाभ होते हैं। बेशक बीस हजार घंटे ध्यान करने वाले एक बौद्ध भिक्षु को उस व्यक्ति की तुलना में अधिक लाभ मिलेगा जिसने एक महीने पहले प्रतिदिन दस मिनट ध्यान करना शुरू किया था। फिर भी शुरुआती से लेकर लंबे समय तक अभ्यास करने वालों तक हर स्तर पर ध्यान के लाभ है। यदि आप आत्मज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं या सभी कष्टों से परे एक निर्भय अवस्था प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने लक्ष्य तक पहुंचने में संभवतः एक लंबा समय लगेगा। हालांकि यदि आप बेहतर स्वास्थ्य और अपने जीवन में थोड़ी अधिक शांति और संतुलन चाहते हैं तो यहाँ अच्छी खबर है। कई लोगों को कुछ हफ्तों बाद इनका अनुभव होना शुरू हो जाता है। इसलिए यदि कोई आपके जीवन पर ध्यान के प्रभाव की दीर्घकालीन प्रकृति पर अफसोस जताता है तो उन्हें याद दिलाए कि कम से कम ध्यान के कई लाभ तत्काल है, क्योंकि अभ्यास ही लाभ है। कई अभ्यासकर्ताओं ने पाया है कि वे प्रत्येक ध्यान सत्र के बाद कम से कम थोड़ा बेहतर महसूस करते हैं, चाहे वह अधिक आराम, ध्यान केंद्रित आराम या तीनों हो। और इससे भी अच्छी खबर, जीवन बदलने वाला यह उपकरण मुफ्त है, इसका सारा खर्च आपका ध्यान है। बहाना नंबर पाँच, मेरे पास ध्यान करने का समय नहीं है। यदि कोई आपसे कहता है कि उनके पास ध्यान करने का समय नहीं है तो उन्हें यह अभ्यास आजमाने के लिए कहे। एक सप्ताह के दौरान स्क्रीन के सामने बिताए गए सभी अनुत्पादक समय पर ध्यान दें। उस समय का केवल 20% ध्यान के लिए निर्धारित करें और आपके पास दिन में कम से कम एक बार ध्यान करने के लिए पर्याप्त समय होगा। कुछ व्यस्त अधिकारियों ने वर्षों से ध्यान करना नहीं छोड़ा है। यदि ध्यान आपके जीवन में प्राथमिकता बन जाए तो आप इसके लिए समय निकाल लेंगे। आप दिन में कम से कम एक मिनट से शुरुआत कर सकते हैं और धीरे-धीरे अपनी भागीदारी बढ़ा सकते हैं। कुछ लोग ये भी नोटिस करते हैं कि ध्यान करना शुरू करने के बाद उनके पास अधिक समय होता है।
अचानक, उन्हें इस बारे में स्पष्टता मिल जाती है कि उनके दैनिक जीवन में क्या महत्वपूर्ण है, और वे उन चीज़ों पर समय बर्बाद करना बंद कर देते हैं जो वास्तव में उनके लिए उपयोगी नहीं है। बहाना नंबर सिक्स, ध्यान उबाऊ है। कुछ लोगों को ध्यान उबाऊ लग सकता है, लेकिन अनुभव अक्सर ध्यान के प्रति आपके द्वारा लाए गए दृष्टिकोण पर निर्भर होता है। यदि आप एक रोमांचक और मनोरंजक अनुभव की उम्मीद में ध्यान का प्रयास करते हैं तो संभवतः आपको यह उबाऊ लगेगा। ध्यान वास्तव में मनोरंजन के बारे में नहीं है, लेकिन ये कोई बुरी बात नहीं है। बहुत से लोग माइंडफुलनेस meditation का अभ्यास करते हैं क्योंकि उन्हें पता चलता है कि प्राप्त शांति और आनंद उनके दैनिक जीवन में अनुभव की जाने वाली किसी भी चीज़ से भिन्न है। ध्यान करना एक दुर्लभ आनंद है, जो किसी और पर निर्भर नहीं करता है और जो दशकों के अभ्यास के बाद भी नए अनुभव प्रदान कर सकता है। डोपामाइन मस्तिष्क में एक खुशी का रसायन है, जो तब जारी होता है जब हम आनंददायक गतिविधियों जैसे सेक्स, अच्छा खाना खाना, खेल देखना या खेलना, ड्रग्स लेना, पैसा कमाना, संगीत सुनना आदि में संलग्न होते हैं। समय के साथ और बार बार इसके संपर्क में आने से वही सुख, डोपामिन के प्रति सहिष्णुता न्यूरॉन्स में निर्मित होती है और बार बार आनंद के लिए प्रतिफल धीरे धीरे कम हो जाता है। हर दिन दिन में तीन बार अपनी पसंदीदा आइसक्रीम खाएँ और आपको पता चल जाएगा कि मेरा क्या मतलब है। मनोवैज्ञानिक इस अवधारणा को सुखद अनुकूलन कहते हैं। इस बिंदु पर आप या तो अपनी आदत के कारण हर दिन आइसक्रीम खाना जारी रखते हैं, भले ही यह आपके लिए अच्छा नहीं है और अब आपको कोई सार्थक इनाम नहीं देता है, या आप आनंद के किसी स्रोत पर स्विच कर देते हैं। यह अधिकांश आनंद उत्प्रेरण गतिविधियों के बारे में सच है, हालाँकि शोध से पता चला है कि ध्यान से उत्पन्न डोपामीन सेक्स, भोजन, धन आदि में अनुभव किए गए आनंद के डाउन रेगुलेशन से प्रभावित नहीं होता है। लेकिन ध्यान उबाऊ है, लोगों को भूखे मन या मजबूत उम्मीदों के बिना फिर से प्रयास करने के लिए कहें। उम्मीदें दिमागीपन में बाधा बन सकती है। जितना संभव हो सके ध्यान के शुरुआती लोगों को अपनी अपेक्षाओं को एक तरफ रखकर खुले दिमाग और आशावादी दृष्टिकोण के साथ इसे करने के लिए प्रोत्साहित करें। ध्यान जिम जाने के समान है। जगह जगह दौड़ना और भारी वस्तुएं उठाना रोमांचक गतिविधियां नहीं है। यदि आप केवल सतही स्तर के परिणामों के लिए व्यायाम करते हैं तो उबाऊ और सख्त प्रशिक्षण के माध्यम से प्रेरित रहना कठिन हो सकता है। हालाँकि यदि आप इस प्रक्रिया का आनंद लेना सीखते हैं और इसमें बेहतर होने के लिए काम करते हैं तो लंबे समय तक आपके इसमें बने रहने की अधिक संभावना हो सकती है। बहाना नंबर सेवन, ध्यान करने के लिए आपको आध्यात्मिक होने की आवश्यकता है। कई लोग ध्यान को धर्म या आध्यात्मिकता से जोड़ने से विमुख हो सकते हैं। ध्यान एक प्राचीन अभ्यास है और इसे वास्तव में आध्यात्मिक लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए धार्मिक संदर्भों में बनाया गया था। हालाँकि अधिकांश तकनीकों के लिए विशेष रूप से पश्चिम में प्रचलित उनके बारे में स्वाभाविक रूप से कुछ भी धार्मिक नहीं है। यदि आप ध्यान को एक साधारण शरीर दिमाग व्यायाम के रूप में उपयोग करना चाहते हैं तो आप अच्छी कंपनी में हैं।
बहुत से लोग विशेष रूप से स्वास्थ्य और कल्याण लाभ के लिए ध्यान का अभ्यास करते हैं। आप किसी विशेष चीज़ पर विश्वास किए बिना भी ध्यान का अभ्यास कर सकते हैं। एक ईसाई या मुस्लिम अपने विश्वास के साथ बिना किसी टकराव के इसका अभ्यास कर सकता है। यही बात नास्तिकों और अज्ञेयवादियों पर भी लागू होती है। ध्यान का अभ्यास करने से आप धार्मिक नहीं बन जाएँगे, ठीक वैसे ही जैसे स्ट्रेचिंग करने से आप योगी नहीं बन जाएँगे। आप किसी भी झिझकने वाले शुरुआती लोगों को यह आश्वासन भी दे सकते हैं कि उन्हें ध्यान करने के लिए किसी अनुष्ठान का पालन करने या अनोखे कपड़े पहनने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग ऐसा करना चुनते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि इससे उनके दिमाग को ध्यान के लिए तैयार करने में मदद मिलती है, लेकिन अभ्यास के लिए ये बिल्कुल आवश्यक नहीं है। साथ ही उन्हें बताएँ कि ध्यान के लिए किसी मंत्र को शामिल करने की ज़रूरत नहीं है। कई अलग अलग ध्यान तकनीकें हैं, जिनमें से कई मंत्र दोहराने की सलाह नहीं दी जाती है। इस वीडियो में हमने कुछ प्रमुख गलतफहमियों को क्लियर किया है जो आपके ग्राहकों या परिचितों को ध्यान के अभ्यास के बारे में हो सकती हैं, तो आप उन्हें इस वीडियो के माध्यम से मदद कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।